राजस्थान के भीलवाड़ा शहर में वन विभाग अधिकारियों ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए 200 किलो चंदन की लकड़ियों के साथ ट्रक चालक को गिरफ्तार किया है। दरअसल राजस्थान में विधानसभा चुनावों के चलते हर आने जाने वाहनों को पेट्रोलिंग के दौरान नाकाबंदी से गुजरना पड़ता है। इस तरह की नाकाबंदी की तलाशी के दौरान सर्किट हाउस के पास खड़े एक ट्रक की तलाशी ली गई थी, जिसमें करीब डेढ़ सौ से 200 किलो पाँच बोरियों में भरे चंदन की लकड़ियाँ बरामद हुई। वन विभाग अधिकारी गौरव गर्ग के अनुसार यह चंदन लकड़ियाँ चंदेरिया से ट्रांसपोर्ट नगर तक लाई गई थी और आगे इन्हें जयपुर भिजवाया जाना था। फिलहाल पुलिस ने अलीनगर निवासी इकबाल खान को गिरफ्तार कर ट्रक को कब्जे में लेकर आगे की कार्रवाई में जुट गई है। पेश है हमारे भीलवाड़े के संवाददाता प्रकाश चपलोत की एक खास रिपोर्ट।
18 अक्टूबर को रात के लगभग आठ, साढ़े आठ बजे हमें हमारी इंटेलिजेंस का जो नेटवर्क है, हमारे मुखबरी जो नेटवर्क है, उससे सूचना मिली थी कि भीलवाड़ा शहर में सर्किट हाउस के समीप कुछ चंदन की तस्करों के द्वारा कुछ अवैध गतिविधियों की संभावना होने के प्रमाण मिले थे। इस संबंध में हमारा, क्योंकि इलेक्शंस का टाइम है और अदरवाइज भी हमारी जो टीम्स है जो रात को रात्रि गश्त और पेट्रोलिंग में रहती है, उनके द्वारा एक गोपनीय कार्रवाई की गई, जिसके अंदर मौके पर रंगे हाथों पाँच बोरी में अवैध चंदन की तस्करी वाला माल एक कार्गो ट्रक में पकड़ा गया। इसके अंदर हमारा जो स्टाफ है वो शाबाशी का पात्र है कि उन्होंने इस पूरे मिशन को गोपनीयता से अंजाम देते हुए जो भी दोषी हैं उनको धर दबोचा और साथ ही सारा जो माल है उसको मैं जो गाड़ी है उसको सीज़ किया है। साथ ही क्योंकि ये कार्गो ट्रक से जब्ती मिली है तो इसके अंदर एक संगठित रैकेट के संचालन की भी संभावना को नकारा नहीं जा सकता। इस क्रम में जांच की जा रही है तथा आगे भी इस प्रकार के औचक निरीक्षण और छापे मारे जाएंगे और इस तरह की तस्करी रोकी जाएगी।
सर ओवरऑल कितना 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 किलो माल बरामद किया?
उसकी संभावित जो मात्रा है वो लगभग डेढ़ सौ से दो सौ किलो की पाई जा रही है, जो पांच अलग-अलग बोरों के अंदर बंद है।
पूरी तरह से चंदन की लकड़ी का व्यापार अवैध है सर?
बिल्कुल जी, अवैध का मतलब ये है इसके अंदर कि पूरी बिना सक्षम स्वीकृति के आप चंदन की लकड़ी का परिवहन नहीं कर सकते और जब भी इसकी अगर स्वीकृति मिलेगी तो उसके अंदर विधिवत देखा जाएगा कि कहाँ पर पेड़ उगाया गया है, वह उतनी ही मात्रा में कटा है, उसकी क्या वास्तु स्थिति है। बिना पूरे कागजात के चंदन का परिवहन पूरा अवैध है।